चम्तकार चक्ष में आपका स्वाक्त है परमिश्र के लोगों आज में आपको ये सुचना देना सारा हूं कि इस वर्ष 22 जन्वरी को उपवास का दिन ठराया गराया है क्योंकि परमिश्र के पोत्र वचन में लिखा हुआ है एजरा आठ अधियाए और उसका 21 वचन में लिखा है तब मैंने वहां अर्थात एवा नदी के तड़ पर उपवास का पचार इस अच्ष से किया कि हम परमिश्र के सामने दीन हूँ और उससे अपने और अपने बालबच्चों और अपनी समस्त संपत्ती के लिए सर्ल यात्रा मंगे और यह भी लिखा है 23 वचन में कि इसी विशे पर हमने उपवास करके अपने परमिश्र से प्राथना की और उसने हमारी सुनी तो यहां लिखा हुआ है कि उपवास का परचार किया गया था किसलिए तांके यहां एक एक बात लिखी है पहली बात तो यह है कि परमिश्र के सामने हम दीन हो हो सकता है पिछले वर्ष में हम लोगों ने कोई भी हमारे अंदर कुई कमी घटी आई हो और इस वर्ष हमें दीन होना है और में जो बात है जिसके लिए मैं आपको उत्षाहित करना चाहता हूँ को आप राथां करें और उस से अपने और अपने बाल बच्चों और अपने संपती के लिए सरल यात्रा मांगे इस नए वर्ष में आप अपने लिए सरल यात्रा मांगे रहे और रहा है और अपनी और अपन्वार abstract संपती और बाल बच्चों के लिए आपको पराथा करनी है कि परमेश्व इस वरश बाल बच्चों को हम आपकी हात में स्वाम के ही यह बाल बच्चे बुरी संक्ती में ना जाएं यह बाल बच्चे जो हैं उन्हें बुद्धी मिले समझ मिले ग्यान मिले परमेश्व के भै में चलने वाले हूं परमेश्व से प्रेम करने वाले हूं यह और फिर तीसरी बार यहां यह लिखे ही है कि समस्त संपत्ती के लिए सरल जातर मांगें, आपकी जो संपत्ती है, परमिश्य जो आपकी कारे हैं, आपकी बैके हैं, आपकी जो गाड़ियां हैं, आपकी जो प्लाट हैं, आपकी जमीन हैं, आपकी पश्यू हैं, जो भी आपकी संपति आपका सोना आपका चांदि उसकी किसी परकार की कोई भी आहानी नहो बकि इस वर्ष में वह फल्वानत हो वो बेले स्वो वह आशिश के लोगों कही बर क्या होता है कोई लिख कुवह qis पड़ जाता है कौर कैस पड़ गया जमीनिये बिक जती है एचान Ho कोई बीमारी आगी सोना भिकी जाता है और आपके संपति घटने लगती है बढ़ने लगती तो इस वरश पर मेशर से हम लोग बिन्टी करें के पर मेशर हमारी संपती की जो है वो रक्षा करें हर बात लिए जनी की तीने बाते आप याद करिए गया अपने और अपने बाल ब पोईतरात्मा और पोईतरात्मा के वर्दानों से भरकर रखे लेकिन में अपने लिए अपने बाल बच्चों के लिए और अपके संपत्ति के लिए ब्लैसिंग मांगे इस नयवाश में इसलिए उपवास का दिन जो है वो 22 जन्मरी को संड़े को रखा गया है हम सब लोग प्राथना का दिन एक महासबा का दिन ठ्राएं तांके सब लोग उस दिन परमिश्क भवन में आएं परमिश्न भवन में कठ्यों कर प्राथना करें और यूएल एक धिहाए और उसका 14 वचन में लिखा हुआ है यूएल एक धिहाए और उसका 14 वचन में लिखा हुआ है कर दिन तराओ तो हम लोगों ने इस वर्ष के लिए जो है 22 जनवरी को व्पुआस का दिन फ़ेराया है पुर्णियों को वरना देश के सब रहने वालों को भी अपने परमिश्य हुआ के भवन में एकठा करके उसकी दुहाई दो तो इस वर्ष ब्लैसें के लिए हर तरह की आश्यों के लिए सरली यात्रा के लिए के कोई भी आपको कठनाई ना हो जो पुर्णिये हैं जो बजर्ग हैं जो बुड़ हैं वो और देश के बाकि सब लोग कठे हूं परमिश्य के पुईतर भावन में और परमिश्य से उस दिन प्राथना करें और फिर यूएल दोध है और उसका पंद्रा और सोला वचन में लिखा हुआ है कि सियोन में नरसिंगा फुको कुपवास का दिन ठराओ कुपवास का दिन ठराओ महासभा का परचार करो सब को बताना है महासभा का परचार करना भी इस दिन महासभा होगी मह सब्सक्राइब करो लोगों को इकठा करो सब्सक्राइब करो पुर्णियों को बुला लो बच्चों और दूद्ध पियों को भी कठा करो बच्चों और दूद्ध पियों को भी कठा करो आपको मालूम है बजन साथ में लिखा हुआ है तो दूद्ध पीते जो बच्चे हैं ज वो भी उस दिन परमिश्क भवन में आए उप्वास रखें और परमिश्क भवन में आए सो 22 जन्वरी को एतवार के दिन उप्वास का देट रहा गया है महासभा का परचार करो सब को बोले उस दिन उप्वास रखें और मेर पराथना जो यह है अपने लिए अपने लिए करन मांगे, blessing मांगे, तो इसलिए आप भी ऐसा करें, परमिश्राप को बहुत बहुत आशिश दे, परमिश्राप के संग रहे, आमें.